यदि आप घर बैठे अपने मोबाइल के द्वारा लोन लेना चाहते हैं तो बिल्कुल सटीक वीडियो आप देख रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो के अंदर जो भी मैं बताऊंगा वो अपने एक्सपीरियंस के दम पे बताऊंगा। क्योंकि हमने ये जो एप्लीकेशन आप सामने देख रहे हैं, मैंने इसका डायरेक्ट डैशबोर्ड खोला है, व्यू डिटेल्स के अंदर आप कंप्लीटली देख सकते हैं। हमने जो है उन्नीस हज़ार एक सौ छियासी रुपये का लोन लिया है, जो कि डिस्ट्रीब्यूट अमाउंट था सत्रह हज़ार सात सौ छप्पन, और दो महीने में मुझे ये चुकाना है फर्स्ट ईएमआई और सेकेंड ईएमआई, यानी कि साठ दिन का मेरे पास टाइम दिया गया है, दो दिन एक्स्ट्रा टाइम दिया है, सिक्सटी टू डेज, और रेट ऑफ इंटरेस्ट 24% का पड़ा है। यानी कि अदर लोन से देखा जाए तो ये काफ़ी कम है, क्योंकि पर्सनल लोन में अप्रोक्स देखा जाता है कि 36% का रेट ऑफ इंटरेस्ट लगता है, लेकिन इस एप्लीकेशन में मात्र 24% का इंटरेस्ट है और वो भी 62 डेज के लिए, और अमाउंट भी आपको अच्छा खासा मिल रहा है। डिस्ट्रीब्यूट अमाउंट आपका साढ़े सत्रह हज़ार के अप्रॉक्स मिल रहा है और आपका उन्नीस हज़ार रिपेमेंट, यानी कि डेढ़ से दो हज़ार रुपये के बीच आसपास आपको ज़्यादा पे करना है, वो भी दो महीने के लिए। तो ये कौन सा एप्लीकेशन है, किस तरीके से इस पे लोन लेंगे, ये सारी जानकारी कंप्लीट इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो ये जो एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन का नाम है रुफेलो, जिसको कि अभी बनाया गया है टार्डे फिनो करके। तो ये एप्लीकेशन आपको कहाँ से डाउनलोड करना होगा, तो ये एप्लीकेशन डायरेक्ट प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। राफेलो जब आप सर्च करेंगे तो वहाँ से ये मिल जाएगा, नहीं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिएगा, मैं यहाँ पे इस एप्लीकेशन का लिंक दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हैं। तो इस एप्लीकेशन को चलाने के लिए, यानी कि लोन लेने के लिए आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ता है, यानी कि डॉक्यूमेंट क्या क्या लगता है। तो इसमें ज़्यादा डॉक्यूमेंट नहीं खोजा जाता है, ना ही आपका Salary Slip इसमें लगेगा, ना ही बैंक स्टेटमेंट लगेगा। ये दोनों चीज़ ये कंपलसरी नहीं है। यदि आप बैंक स्टेटमेंट देते हैं तो आपका लोन का जो अमाउंट होगा वो इंक्रीज हो सकता है, यानी कि जो मेरा अमाउंट दिख रहा है अभी बीस हज़ार का जो मिला है वो आपको पचास हज़ार तक भी मिल सकता है यदि आप बैंक, बैंक स्टेटमेंट देते हैं तो। नहीं तो आप सिंपली आधार कार्ड और पैन कार्ड दे करके आप इसमें लोन ले सकते हैं। अब मैं आपको अपने अकाउंट के अंदर जा करके दिखाता हूं और माई लोन्स के अंदर जा करके जो हमने कितने सारे लोन लिया, अब इसको क्लोज कर देता हूं मैं यहाँ से। क्लोज करने के बाद देख सकते हैं हमने जो है यहाँ से करीब सात से आठ बार लोन लिया है। जो सबसे पहले स्टार्टिंग मेरा जो लोन था वो पचहत्तर सौ का था, था। धीरे धीरे देखेंगे आपकी मेरा लोन का अमाउंट इंक्रीज होते गया। जिस तरीके से मैंने रिपेमेंट करते गया उस तरीके से मेरा जो लोन का अमाउंट है आप देख सकते हैं कम्प्लीटली इंक्रीज हो गया है। अभी जो मुझे मिला अठारह हज़ार एक सौ का और उन्नीस हज़ार का मिला था और स्टार्ट हुआ था साढ़े सात हज़ार से। तो जिस तरीके से आप रिपेमेंट करेंगे, रिपेमेंट बिहेवियर जिस तरीके से अच्छा रखेंगे तो आपको अच्छे खासे इसमें लोन का अमाउंट और इंक्रीज होते जाएगा।
तो इसमें मैंने आपको बताया कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है और इस एप्लीकेशन का नाम क्या है। इस एप्लीकेशन का नाम है राफेलो और बिल्कुल ईजी से आप इसमें क्विक कैश के द्वारा लोन ले सकते हैं। तो लोन लेने के लिए और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेकआउट कीजिएगा, वहाँ पे इस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। इसमें किसी भी प्रकार का आपको बैंक स्टेटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ना ही आपका Salary Slip देखा जाता है। ओनली आधार कार्ड और पैन कार्ड से पाँच मिनट के अंदर लोन ले पाएंगे। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो में हमने आपको बहुत ही अच्छा जानकारी दी है। अगर इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट कोई इस तरीके का वीडियो को लेकर के।